रोशन भारत की सुनावी यात्रा में अभी आप हमारे साथ दुरे हुए हैं रोशन भारत के साथ जी हाँ इस चुनावी यात्रा में आज हमारे साथ एक ऐसे शक्षियत जो समाज सेवा और समाज कल्यान के लिए अपने बहुत जग़ा पे शावागिता दे चुके हैं आईए हम आपको मिलवाते हैं हायागार 84 बिदान सवा के छेतर से निर्दलिये प्रत्यासी परमजीत सिंग से जी हाँ आपने इस छेतर को ही क्यों चुना ये छेतर मेरे छेतर के बगल में है और मैं यहाँ के लोगों से बच्पन से जुड़ा हुआ हूँ और जिस छेतर से मैं आता हूँ वो रिजर्व सीट है और मेरे बगल में जो जेनरल सीट है मैंने सोचा कि पहले विकास और पहले परिवर्दों तो अपने घर में होगा ना तब हम पटना और दिली के बात करेंगे इसलिए छेतर को हमने चुना है देखिए यहां पर हायागार बिधान सवाज छेतर के जो समाज चेपी प्रत्याशी निर्दलिय प्रत्याशी अदम जीत सिंग जी हमारे साथ है इनका कहना है कि सबसे पहले हम अपने घर को सुरक्षित बना ले फिर हम आगे के छेतरों को भी संभालेंगे तो अभी जिस तरीके से चुनावी यात्रा चल रहा है इसमें आरोप प्रत्यारोप से घिरे हुए लोग चुनाव लज़ है तो इसमें आप किसको आरोप और प्रत्यारोप करके आप चुनावी यात्रा को आगे बढ़ा रहा है देखिए किसके उपर क्या आरोफ है और किसके उपर क्या प्रणत्योप है इससे हमें मतलब नहीं है हम सकरात्मक राजनिती करने आये हैं युवावर के हिस्षेदारी की बात करते हैं आगे मांग करते हैं कि 50% युवा चाहे वो किसी भी जाती और किसी भी धर्म से हो हर पाट जिस दिन यह मंसा बना लेंगे यह परिवर्तन हो जाएगा और युवा जब भागिदारी ले लेगा तो युवाओं के हाथ में हैं पूरा देश यह मोदी जी भी मानते हैं और लालू जी भी मानते हैं जी हां बिल्कुल सही इन्हों ने कहा और मैं इनसे आज एक बात जान बना के जी रहें क्या देखिए मैं जाती समीकरन की तो बात नहीं करता हूं अन्ना ही मेरा उसमें विश्वास है मुझे व्यक्ति के समीकरन में विश्वास है क्योंकि हाया घाट के लोग मेरे हैं और मैं हाया घाट का हूं और मुझे यकीन है कि इस बार हाया घाट बोलेग यहां नहीं किया है मगर मेरे भावनाओं को देख करके और मेरे साथ जो करकता जूर रहे हैं मेरे विचारधारा को देख करके क्योंकि मेरे विचारधारा है ग्रामिन विकास, ग्रामिन विकास पर स्वास्त में बदलाव लाईए, ग्रामिन विकास में सिक्षा पर बदलाव लाईए, हम पटना और दिली के लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं, इस वक्त हाया घाट के लड़ाई लड़ रहे हैं, तो हम चाहते हैं कि पहले मेरा गाउं अच्छित हो जाए तब हम पटना की बात करेंगे और बात रही जहां तक पुष्परम प्रिया की ठीक है उनके कैडर ने मेरा कहीं भासन सुना मेरे बारे में पता किया और उनके जो कैंडिडेट थे उनका नॉमिनेशन कैंसिल हुआ चाहिए वो कारण जो भी हो उन्होंने ये मेरे सामने प्रस्ताव रखा कि हम लोग चाहते हैं कि आपके जैसा युवा इस राजनीती में भागीदारी ले और हम आपको समर्थन देना चाहते हैं और अगर कोई जनता प्यार हमको देना चाहती है तो उस प्यार को हम कैसे ना कार दे इसलिए हमने उनका समर दली लोग हैं जिनका टिकट कैंसिल कर दिया गया जिनकी उमिद्वारी को कैंसिल कर दे गई चाहे वो किसी रूप से हुआ हो यह मैं नहीं जानता हूं कि सच क्या है गलत क्या है वो सब लोग मेरे पीछे खड़े हैं कि हम तुम्हारे साथ खड़े हैं और हाया घाट की पूर यह जा रहा है पता नहीं आप कैसे आगएं हमसे पूछने के लिए उनके ओपर राजनीति दबावड जा रहा है कि स्को लाइमला कि मत लाओ इसको मीडिया में मत लाओ नहीं तो राजनीति सोचल मीडिया में युवा उपर भी बैठाना जानता है और जमीर पर बैठाना भी जानता है तो मैं उन बातों पर यकीन रखता हूँ सक्रात्मक राजनिती करनी है नक्रात्मक में कोई बात नहीं करूंगा कौन कहां क्या किया पुरी जनता जान रही है जो पॉजिटिव है न उसको लाहिए गाउं में सिक्षा की बात कीजिए स्वास्त की बात कीजिए अपके गाउं में इतना परिशानी है कि अगर आदमी स्टेचर पर है तब भी कहते हैं कि मंत्री जी के पैड़वी होगा तो एडियम सीच में बेड़ मिलेगा आप बताई उ वो किस संदर में बोले उजाने मगर हम इतना जानते हैं कि गड़ीब का भी जितना अधिकार है उतना उस बागुच साहिब का भी आदिकार है ना आप गड़ीब को आख दिखाएगा क्योंकि समानता की जब बात करते हैं तो दोनों बढ़ावर है तो मैं अपने चैनल के मा पार्टी को स्विकार करना करने के लिए मैं भी अपयार हूं और मैं आपसे बात पूषना चाहнуюगा जैसा कि आप विकास की इ्याहरी निता करते हैं तो पिछले 10 साल से मैं चला रहा हूं तो मुझे पता है कि सीख्षा कैसे इस सुधरए बहुत सिंपल को सिंपूटे जबाब दिजिएगा हर गाउं में पंचायद भवन है उस पंचायद भवन का इस्तमाल सिर्फ चुनाओं के समय में किया जाता है चाहिए वो कोई भी चुनाओं हो उस पंचायद भवन को अगर ग्रामीन स्वास केंदर में बदल दे तो सरकार के ऊपर राजस्व का बोझ नह चूछभाद में और याइसेंगेफ्टो को रूलर डॉक्टर की मैनेता श्वाइना सालवर का ट्रेहीं किसी को कि उर्थोपेडिक्स साथ निजिए के धसे गईनो 9 से उनको रूलर टॉक्टर गोशित करके इनी के गाउं में बैठा दीजिए आप देखिए स्वास सुधर जाता कि ने सबाल नहीं पूछना है सबाल के साथ जवाब लीजिए और एक बहुत बड़ा सबाल है जीवाबर के सामने आप देखते होंगे चुनाओं के समय में हर नेता सुबह सुबह नेको रो यह जो युवाबर घूम रहा है रोड पर इसका रोड मैप कहा है भाई जी रोड मैप लेकर ना आते कि पटना जाना होगा यहीं पड़ुवतन करना है सारे नेता जी यह बात सोच ले तो उनके रैली में जो हजारों की भीर होती है वो कैसे होगा फिर अब उनका तो काम है कि चार साल के डिगरी को चो साल में कराएंगे तो दू साल जणडा लेके घूमेगा युवा यही है न उनका और विकास की जब बात ये लोग करते है न और युवा की बात तो इनके सिधा है कि हमर बेटा पोता होगा तो वो युवा हो गया अज गरीब जंता के बेटा पो कितना महान लोग है कि सब उन्हीं को दान कर देता है भगवान अईसन दानी तरी गड़ीवों गुरुबा के दोह की बात यहां करना है हम लोग को कि उनका एफिक्ट रिपीट दखे ना करोर रुपया दूसरे को लोन देते हैं आप पर हम बैंक जाए ना जमीन का कागच लेक सब्सक्राइब करना है और उसका सुझाओ भी मेरे पास है कि कैसे होगा सब्सक्राइब नहीं पूछे हैं पढ़े लिखे वर है ना सब्सक्राइब जबाब भी है और जो संसाधन मौजूद है उस संसाधन को जोड़के मिला करके जीना भी सीखे है चुनाव के दिनों में जब चुनाव एक दो दिन पहले होता है तो बिधायक दल के या फिर उस पार्टी के लोग जाते हैं गाउंगर में कुछ पैसे दे के वोट खरीद लेते तो क्या आप उन वोटरों को कुछ अगाह करना चाहेंगे कि आज 500 रिपे में अपनी 5 सलमत ब बहुत मामूली होगा आप भी खरीच सकते हैं मगर इस कौपी पर और इस कलम से जितने जोड से और जितने सुनेरे सब्दों में अपने आने वाली पीडी का भविस आप लिखिये गाना वैसा ही भविस होगा तो चुनाव आपको करना है कि आप उनके पैसे लेते हैं उनका खाना खाते हैं कि इन सब को छोड़के कौपी पर अपना भविस लिखते हैं जो आने वाली पीडी को मजबूत करेगा जी हां बिल्कुल सही इनों ने कहा कि अगर आपको अपनी अगर चिंटा है तो इस वार वोट में अपने मत का सही परियोग करें और अपने जीवन को खुसाल और सुखाल बनाएए जी हां अभी आप हमारे साथ जुरे हुए थे परमजीत सिंग के साथ जो कि एक पढ़े ल या तो आज हमारे जो यह प्रतियाशी हैं निर्दलय अप्रतियाशी हैं यह निर्दल्य के शातस आज आपिने वर और जी यहां जैसा के इन्होंने बताया कि मैं एसकूल के टीचर हूँ और इन्हों ने जिस तरीके से सिक्षाविद्ध और सिक्षादान किया है उसे हिसाब से लगता है कि यह लोगों के लिए भी अच्छा काम करेंगे दन्यवाद